इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं जीएसटी ऑफलाइन टूल के बारे में। जी हाँ, जिससे आप GSTR 1 को बहुत ही आसानी से फाइल कर सकते हो। तो देखिए, बी टू बी जब इनवॉइस आपके पास में बल्क में होते हैं तो उसको कैसे अपलोड किया जाता है, json file कैसे जनरेट की जाती है, उसके अंदर अगर आप किसी भी एरर को आइडेंटिफाई करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हो, तो ये सारी जानकारी देने वाला हूं भाई एक ही वीडियो के अंदर, तो प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप लोग एक एक्सपर्ट के थ्रू यहाँ पे कंसल्ट करना चाहते हैं अपनी जीएसटी रिटर्न्स फाइलिंग्स के बारे में, तो लिंक इन the description box, आप चाहे तो हमारे कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे आपको ए टू जेड जो है आईटीआर फाइलिंग और जीएसटी के बारे में सीखने को मिलेगा। तो चलिए सीधा मैं आपको ले चलता हूँ gst portal के ऊपर। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना पड़ेगा। तो ऑफलाइन टूल के अंदर जाकर रिटर्न्स ऑफलाइन टूल के अंदर सिंपली आप इस जिप फाइल को डाउनलोड कर लीजिए। जैसे इस जिप फाइल को अगर आप अनजिप करेंगे तो सबसे पहले आपको जीएसटी जो ऑफलाइन टूल होता है वो इंस्टॉल करना पड़ता है अपने सिस्टम के अंदर। साथ में यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको सेक्शन वाइज सीएसवी फाइल देखने को मिल जाती है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट जो है टेम्पलेट्स यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। तो जिस भी टेम्पलेट को आप यूज़ करना चाहते हैं उसमें आपको डेटा फिलअप करना पड़ता है। तो इस वीडियो के अंदर मेनली मैं जितने भी बी टू बी हमारे इनवॉइसेस होते हैं जिसके अंदर हमें सबसे ज़्यादा टाइम लगता है उसको कैसे फिलअप करना है वो मैं सिखाने वाला हूँ। और उसके लिए हम लोग जो बी टू बी वाला टेम्पलेट है उसको यूज़ में लेने वाले हैं। चलिए एक बार ओवरव्यू देख लेते हैं कि इस टेम्पलेट के अंदर आपको क्या-क्या डेटा फिलअप करना पड़ता है। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पे आपका जो भी सप्लायर है उसका आपका जीएसटी नंबर यहाँ पे आपको डालना पड़ता है, उसका नेम आपको डालना है, इनवॉइस नंबर डालना है, इनवॉइस की डेट डालनी है और ध्यान रखिएगा डिट्टो इसी फॉर्मेट के अंदर आनी चाहिए। अगर आप दूसरा फॉर्मेट यूज़ करेंगे तो वो चल नहीं पाएगा। इनवॉइस वैल्यू के अंदर टोटल इनवॉइस वैल्यू आएगी। प्लेस ऑफ सप्लाई के अंदर जिस भी, जिस भी स्टेट के अंदर सप्लाई हो रखी है उसका कोड और उसका नेम आएगा। रिवर्स चार्ज में यहाँ पे एन और वाई का ऑप्शन दिया गया है। एन यानी कि रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल नहीं है। इसके अलावा इनवॉइस टाइप में आप देख सकते हैं रेगुलर बी टू बी मिल जाएगा आपको, इंटर स्टेट सप्लाईज मिल जाएगा, डीम एक्सपोर्ट मिल जाएगा, ई कॉमर्स GSTN अगर है तो आप डाल सकते हैं। रेट के अंदर आपके ऊपर जो भी जीएसटी रेट एप्लीकेबल होती है वो आपको इंसर्ट करना है। टैक्सेबल वैल्यू जो आपकी ग्रॉस टैक्सेबल वैल्यू है विदाउट the GST वो आपको इंसर्ट करनी है। कोई सेस का अमाउंट है तो वो आपको इंसर्ट करना है। तो सबसे पहले मैंने सॉफ्टवेयर को यहाँ पे सिंपली ओपन कर लिया है। चलिए बताता हूँ इस टेम्पलेट के थ्रू आप अपना डेटा यहाँ पे कैसे अपलोड करवा सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले न्यू का ऑप्शन दिया गया है, आपको न्यू बटन पे क्लिक करना है। हम लोग GSTR 1 यहाँ पे फिलअप करने वाले हैं। GSTN of the supplier, तो सिंपली आप अपना जीएसटी नंबर डाल दीजिए। इसके बाद में जैसे फाइनेंशियल ईयर 24 और 25 हो गया। टैक्स पीरियड की बात करूँ तो हमारा जुलाई का टैक्स पीरियड है। सेज में हम लोग यहाँ पे रजिस्टर्ड नहीं है तो मैंने नो कर दिया। अगर आप क्वार्टरली फाइलिंग करते तो आप यस कर सकते हैं, वरना सिंपली आप नो कर सकते हैं अगर आप मंथली फाइलिंग करते हैं तो। इसके बाद में सिंपली ये कंफर्मेशन मांगेगा, आपको यस बटन पे क्लिक करना है। तो आप देख सकते हैं ये पूरा सॉफ्टवेयर एक तरह से ऑफलाइन ही वर्क करता है।
यहाँ पे डेटा अपलोड करने के लिए ज़रूर आपको ऑनलाइन जाना पड़ेगा। तो पहले हम लोग सिंपली यहाँ पे डेटा को प्रिपेयर करने वाले हैं। अब देखिए, वैसे तो आप यहाँ पे वन बाय वन भी जो है एंट्री डाल सकते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। हमें यहाँ पे सिंपली ऊपर इंपोर्ट फाइल का सेक्शन देखने को मिल जाता है। तो जैसे कि हमें बी टू बी का डेटा अपलोड कराना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट रॉ के अंदर ही आपको बी टू बी का डेटा अपलोड कराने का सेक्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, आप चाहो तो सी एस वी फाइल को अपलोड करा सकते हो या एक्सेल से आप कॉपी कर सकते हो। लेकिन मैंने जो टेम्पलेट आप लोगों को बताया वो एक सी एस वी टेम्पलेट है और ये बहुत ही बेटर तरीका है अगर आपके पास में 50, 60, 100, 200, 500 बी टू बी के इनवॉइसेस है। तो इसी फॉर्मेट के अंदर मैंने ऑलरेडी जो है अपना जितना भी इनवॉइसेस थे मैंने सारे यहाँ पे मैंने प्रिपेयर कर लिए हैं। मैंने सिंपली अपना जीएसटी नंबर डाला सप्लायर का, सप्लायर का नेम डाल दिया है, इनवॉइस नंबर डाल दिया है, इनवॉइस की डेट हो गई, टोटल इनवॉइस वैल्यू हो गई, प्लेस ऑफ सप्लाई हो गया स्टेट के साथ में, रिवर्स चार्ज एप्लीकेबल नहीं है तो मैंने नो कर दिया, रेगुलर बी टू बी इनवॉइस है, पाँच परसेंट का टैक्स रेट एप्लीकेबल है और टोटल जो भी टैक्सेबल वैल्यू है वो यहाँ पे मैंने इंसर्ट कर दी है। अब इस फाइल को आपको एज ए सी एस वी यहाँ पे सेव करा लेना है। तो यहाँ पे नॉर्मल जैसे हम सी एस वी फाइल सेव कराते हैं वैसे आप करा सकते हैं। तो यहाँ पे आपका जो फॉर्मेट रहेगा वो सी एस वी रहेगा। अब हमें कुछ नहीं करना, यहाँ पे इंपोर्ट सी एस वी बटन पे क्लिक करना है और उस फाइल को सिंपली हमें अपलोड करा देना है। तो यहाँ पे आपसे वार्निंग पूछेगा सेव कराने के लिए डेटा की, तो आपको येस बटन पे क्लिक करना है और स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं हमारी पूरी फाइल अपलोड हो चुकी है। अब जैसे भाई आप व्यू समरी के ऊपर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं पंद्रह के पंद्रह इनवॉइसेस हमारे अपलोड हो चुके हैं और यहाँ पे आपको S G S T, C G S T सारी चीज़ें दिखाएगा। आप चाहे तो अपने पूरे के पूरा पंद्रह इनवॉइस को यहाँ पे क्रॉस चेक भी कर सकते हैं और जैसे इस बटन के ऊपर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं सारे के सारे एक्सेल फाइल के अंदर जो चीज़ें अपलोड कराई थी वो आपको स्क्रीन के सामने दिखने लग जाएगी। अब कई बार यहाँ पे होगा ये कि हो सकता है आपको इस टाइप के कुछ एरर्स देखने को मिले, तो इस एरर का सॉल्यूशन क्या है, यहाँ पे आप देखेंगे जो भी फाइल आप अपलोड कराएंगे अगर कोई भी एरर मिलता है तो आपको सिंपली रॉ नंबर दिखाने वाला है। तो जैसे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे बताना चाहूँगा, जैसे कि यहाँ पे बता रहा है कि 16 रॉ नंबर के ऊपर कोई ना कोई इशू है, तो ये जो 16 वाली रॉ नंबर है इसमें मैं एरर को आइडेंटिफाई करूँगा। मोस्टली आपको दो ही टाइप के एरर्स देखने को मिल सकते हैं, एक तो हो सकता है आपका जीएसटी नंबर गलत हो या फिर एक हो सकता है आपने जो डेट डाली है एक्चुअल में उसका फॉर्मेट अलग हो। तो ध्यान रखिएगा डेट का फॉर्मेट आपका करेक्ट होना चाहिए और आपका जीएसटी नंबर भी करेक्ट होना चाहिए। तो अगर आपकी सारी चीज़ें यहाँ पे करेक्ट रहती है तो आपके सारे इनवॉइसेस आराम से यहाँ पे अपलोड हो जाएंगे। एक बार जैसे आपके इनवॉइसेस अपलोड हो जाते हैं यहाँ पे सिंपली यहाँ पे आपको एक जनरेट फाइल JSON का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर दीजिए और आपकी जो JSON file है उसको आप सेव करा लीजिए। अब यहाँ पे मैं पोर्टल के अंदर लॉगिन कर चुका हूँ। इस JSON file को मुझे अब ऑनलाइन भी अपलोड कराना है ताकि सारे इनवॉइसेस ऑनलाइन भी अपलोड हो जाए। तो उसके लिए यहाँ पे जैसे नॉर्मल हम लोग जीएसटी रिटर्न फाइल करते हैं वैसे ही आपको सारे स्टेप सेलेक्ट करने हैं। जैसे कि यहाँ पे GSTR 1 आ चुका है अब ऑनलाइन की जगह मैं प्रिपेयर ऑफलाइन बटन पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे सिंपली जो json file मैंने जनरेट करा रखी है उसको मैं अपलोड करा दूंगा। तो स्क्रीन के सामने आप देख सकते हैं हमारी प्रॉपर json file यहाँ पे सिंपली अपलोड हो चुकी है और अभी राइट now in progress बता रहा है और दस से दस से पंद्रह मिनट के अंदर ये पूरी अपलोड भी हो जाएगी। साथ में अगर कोई एरर आता है तो यहाँ पे आपको स्टेटस के अंदर वो एरर भी बताएगा और उस एरर की रिपोर्ट भी आप यहाँ पे बाकायदा डाउनलोड कर सकते हो। अगर कोई भी एरर वगैरह कुछ भी नहीं है तो आप देख सकते हैं आपका जो json file होगा वो आराम से यहाँ पे प्रोसेस हो जाता है। अब जब आप वापस प्रिपेयर ऑनलाइन बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके जितने भी बी टू बी के इनवॉइसेज है, पंद्रह के पंद्रह इनवॉइसेस वो एक साथ यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं और आपको वन बाय वन अपलोड करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। ऐसे ही अगर मैं बी टू सी की बात करूँ, एक्सपोर्ट इनवॉइस की बात करूँ, तो जितने भी यहाँ पे टेम्पलेट्स दिए गए हैं ये सारे टेम्पलेट्स को यूज़ करके आप आराम से अपनी GSTR 1 को यहाँ पे जितने भी आपके बल्क इनवॉइसेस है उसको आप अपलोड करवा सकते हो। इसी तरह मान लीजिए अगर आपको H S N wise summaries भी डालनी है तो वो भी आप यहाँ पे टेम्पलेट के थ्रू इंसर्ट कर सकते हैं। बाकी अगर आपका एक ही प्रोडक्ट रहता है तो आप मैनुअल भी यहाँ पे सिंपली इंसर्ट करवा सकते हो। अब लास्ट में कुछ नहीं करना, जैसे हम लोग online GSTR 1 prepare करते हैं, आपको जनरेट समरी पे क्लिक करना है तो ऑलमोस्ट आपकी GSTR 1 prepare हो जाएगी। तो गाइज इस तरह से अगर आपके पास में बहुत सारे इनवॉइस है तो आप इस GST offline tool की मदद से काफ़ी सारी चीज़ें जो है बहुत ही आसानी से यहाँ पे कर सकते हैं। So guys hope you like this video. अगर आप कंसल्ट करना चाहते हैं link in the description box. अगर आप लोग की कोई भी डाउट्स या फीडबैक्स है तो कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.